हेलो एवरीवन, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हो, आज हम डिस्कस करेंगे एच पी जी के के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो मेनली आपको आगामी H P U B Ed entrance 2023 के एग्ज़ाम में ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, आपने करना क्या है, इन क्वेश्चंस के शॉर्ट फॉर्म में नोट्स ज़रूर बना लेने हैं, क्योंकि रिवीजन के टाइम ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप H P U B Ed entrance 2023 की तैयारी कर रहे हो तो इसके लिए मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बनाई है, जिसका जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप वहाँ पर जाकर वीडियोस देख सकते हो। वहाँ पर आपको सभी सेक्शंस की वीडियोस देखने को मिलेंगी, 80 प्लस वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो फ्रेंड्स, आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो। इंस्टाग्राम आईडी का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में बोला गया कि हिमाचल प्रदेश के सोलन जिले में जोहड़जी मेला जो है, जोहड़जी मेला सबसे अधिक प्रसिद्ध मेला है जो संबंधित है किससे? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो हिमाचल प्रदेश के सोलन जिले में जोहड़जी मेला जो है वो किससे संबंधित है? क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, गुरु गोविंद सिंह जी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। तो गुरु गोविंद सिंह के बारे में आपको पता होगा, ये सिखों के दसवें गुरु थे। इनसे सोलन जिले का जो जोहड़जी मेला है वो सबसे अधिक प्रसिद्ध मेला है, वो गुरु गोविंद सिंह जी से संबंधित है। सिखों के ये दसवें गुरु थे, ये भी आपने याद रखना है। सिखों के जो प्रथम गुरु थे वो कौन थे? वो गुरु नानक देव जी थे। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। ऐसे कई मेले और आपसे एग्जाम में पूछ सकते हैं, जैसे नलवाड़ी का मेला जो है, नलवाड़ी का मेला किस डिस्ट्रिक्ट में लगता है? नलवाड़ी का मेला जो है वो बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में लगता है। ये मेला जो था नलवाड़ी का मेला अठारह सौ नवासी में डब्ल्यू गोल्डस्टीन ने शुरू करवाया था। उस समय राजा अमरचंद जो थे वो कहलूर के शासक थे। और ये मेला लुहणू मैदान में लगता है, मार, मार्च के महीने में मनाया जाता है। नलवाड़ी मेले को पशु मेला भी कहा जाता है, ये आपने याद रखना है। उसी तरह मिंजर मेला जो है वो डिस्ट्रिक्ट चंबा में लगता है। मणिमहेश यात्रा जो है वो भी चंबा डिस्ट्रिक्ट से संबंधित है। भोजरी उत्सव, अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा जाए कि भोजरी उत्सव जो है वो किस डिस्ट्रिक्ट में लगता है, तो भोजरी उत्सव वो चंबा डिस्ट्रिक्ट में लगता है। सिप्पी मेला जो है मशोबरा में लगता है, मई के महीने में लगता है। पत्थर का खेल जो है वो हलोग में मनाया जाता है। पत्थर का खेल जो है अक्टूबर नवंबर महीने में ये मनाया जाता है। पत्थर का खेल जो है वो एक मेला है, ये आपने याद रखना है। सूलनी मेला जो है वो सूलनी माता से संबंधित है, डिस्ट्रिक्ट सोलन में लगता है, राज्य स्तरीय मेला है, जून के महीने में लगता है, इसी महीने में लगता है। उसी तरह बड़वाग सिंह मेला जो है वो मैडी में लगता है, ऊना डिस्ट्रिक्ट में लगता है, ये भी आपने याद रखना है। बुंडा उत्सव जो है, बुंडा उत्सव डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में लगता है। डुंगरी मेला जो है वो मनाली में लगता है।
तो ये कुछ इंपॉर्टेंट मेले थे, त्यौहार जो थे वो एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो हिमाचल प्रदेश के सोलन जिले में जोड़जी मेला जो है वो सबसे अधिक प्रसिद्ध मेला है। वो वो गुरु गोविंद सिंह जी से संबंधित है। सिखों के ये दसवें गुरु थे, ये आपने याद रखना है। सोलन डिस्ट्रिक्ट के, सोलन डिस्ट्रिक्ट के और कौन कौन से मेले हैं, तो जैसे सोलनी मेला हो गया, सारही मेला, सारही मेला जो है वो अर्की में लगता है। ये ये मेला बैलों की लड़ाई के लिए प्रसिद्ध है। ये मेला जुलाई महीने में लगता है। ये सोलन डिस्ट्रिक्ट के कुछ इम्पोर्टेंट मेले थे, ये आपने याद रखने हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निरमंड में भुंडा त्यौहार कितने अंतराल के बाद संपन्न होता है? तो ये क्वेश्चन हमने कई बार डिस्कस किया है। Previous H P H P G K के क्वेश्चन जो डिस्कस किए थे उसमें भी हमने डिस्कस किया था। निरमंड में जो भुंडा त्यौहार है वो कितने वर्षों बाद मनाया जाता है? आपको बताइए, बारह वर्षों के बाद मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अब बात करते हैं भुंडा उत्सव के बारे में। ये निरमंड में मनाया जाता है, किस डिस्ट्रिक्ट में मनाया जाता है ये भी आपको पता होना चाहिए। डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में। कहाँ पर? डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में ये मनाया जाता है। पहाड़ी लोग इसे कुंभ मेले की तरह मनाते हैं जो कि बारह साल बाद मनाया जाता है। ये मेला भगवान परशुराम से संबंधित है, ये आपने याद रखना है। जो भुंडा उत्सव है वो किससे संबंधित है? वो भगवान परशुराम से संबंधित है। बारह साल बाद मनाया जाता है। किस डिस्ट्रिक्ट में मनाया जाता है? कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं। किसने अपनी पुत्री चंपावती के नाम पर चंबा कस्बे का जो नाम था वो दिया था? तो चंबा कस्बे का जो नाम था वो साहिल वर्मन ने अपनी पुत्री चंपावती के नाम पर दिया था चंबा, ये आपने याद रखना है। ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। इसमें बोला गया कि कांगड़ा किला का जो निर्माण था वो किसने करवाया था? तो कांगड़ा फोर्ट जो है उसका जो निर्माण था वो राजा सुशर्मा चंद्र ने करवाया था। ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। कांगड़ा फोर्ट का जो निर्माण था वो राजा सुशर्मा चंद्र ने करवाया था, ये आपने याद रखना है। और सुशर्मा चंद्र से आपने एक बात और याद रखनी है कि महाभारत के युद्ध में कौरवों से कौरवों की ओर से लड़ने वाले जो राजा थे वो कांगड़ा रियासत के कौन थे? तो सुशर्मा चंद्र ही थे, जिन्होंने महाभारत के युद्ध में कौरवों का साथ दिया था। ये भी आपने याद रखना है, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। इसी तरह कुछ इंपॉर्टेंट दुर्ग इमारतें और संस्थापक है, जैसे कांगड़ा किला के जो निर्माणकर्ता थे वो सुशर्मा चंद्र है, कहाँ पर है? डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में है। उसी तरह शीश महल और मोती महल जो है उसके जो निर्माणकर्ता थे वो फतेह चंद प्रकाश थे, नाहन में है, डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में है, ये आपने याद रखना है। उसी तरह जगत खाना और स्वार घाट जो है वो हीरा चंद राजा ने इसके निर्माणकर्ता थे, डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में है। उसी तरह नाडा महल जो है वो उमेद सिंह ने बनाया है, राजनगर में है, डिस्ट्रिक्ट चंबा में। चंबा का जो रंग महल है, चंबा का जो रंग महल है वो राजा उमेद सिंह ने ही उसका निर्माण करवाया था, डिस्ट्रिक्ट चंबा में है। नगरकोट किला की बात करते हैं, वो सुशर्मा ने चंद्र ने करवाया था, नगरकोट कांगड़ा में है, ये आपने याद रखना है।
उसी तरह रानी का कोट दुर्ग जो है, रानी का कोट दुर्ग जो है उसके जो संस्थापक थे वो कौन थे, निर्माणकर्ता कौन थे, वो सेवंत सेन थे, सुकेत रियासत, ये आपने याद रखनी है। उसी तरह तारागढ़ किला जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तारागढ़ किला के जो निर्माणकर्ता है वो राजा जगत सिंह थे, डिस्ट्रिक्ट चंबा में है, पता है आपको। लोह टिकरी पत्थर लेख जो है उसके जो निर्माणकर्ता थे वो जसाटा वर्मन थे। ये कुछ इंपॉर्टेंट किले, दुर्ग, इमारतें और उनके संस्थापक के बारे में हमने बात कर ली जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो बहादुरपुर किला भी जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बहादुरपुर, बहादुरपुर किला के जो संस्थापक थे वो विजय चंद थे, बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में है, ये आपने याद रखना है। उसी तरह रानी ताल बाग जो थे उसके जो संस्थापक थे, निर्माणकर्ता थे वो कौन थे, वो शमशेर सिंह थे, राजा शमशेर सिंह, नाहन में है ये, है ये डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में बोला गया कि हिमाचल प्रदेश में चौरासी मंदिर का जो स्थान है वो कहाँ पर स्थित है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो हिमाचल प्रदेश में चौरासी मंदिर जो हैं वो डिस्ट्रिक्ट चंबा में है। डिस्ट्रिक्ट चंबा में कहाँ पर है, वो भरमौर में है। ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। हिमाचल प्रदेश में चौरासी मंदिर जो है वो भरमौर में है, डिस्ट्रिक्ट चंबा में ये पड़ता है। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। यहाँ से क्वेश्चन कई पूछे जाते हैं, जैसे प्राचीन नाम भी पूछ सकते हैं। भरमौर का जो प्राचीन नाम था, भरमौर का प्राचीन नाम जो था वो ब्रह्मपुर था, ये आपने याद रखना है। उसी तरह आपसे पूछ सकते हैं नूरपुर का प्राचीन नाम क्या था, धमेरी था। बैजनाथ का प्राचीन नाम किरग्राम था और नालागढ़ का प्राचीन नाम हिंडूर था, ये भी आपसे एग्जाम में पूछ सकते हैं। तो हिमाचल प्रदेश में चौरासी मंदिर जो है वो भरमौर में है, डिस्ट्रिक्ट चंबा में ये स्थित है। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। उसी तरह शक्ति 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 देवी मंदिर जो है, शक्ति शक्ति देवी मंदिर जो है वो छतराड़ी में है, डिस्ट्रिक्ट चंबा में है, ये आपने याद रखना है। कुछ इंपॉर्टेंट मंदिर है चंबा के, जैसे हरिराय मंदिर जो है वो भी चंबा डिस्ट्रिक्ट में है। मस और बज्रेश्वरी माता मंदिर जो है वो कांगड़ा में है। चंबा के और कौन कौन से प्रसिद्ध मंदिर है, लक्षणा देवी मंदिर जो है वो भी भरमौर में ही स्थित है। नरसिंह मंदिर भरमौर में है, हरिराय मंदिर जो है चंबा डिस्ट्रिक्ट में है, लक्ष्मी नारायण मंदिर जो है वो चंबा डिस्ट्रिक्ट में है। छः मंदिरों का ये समूह है और चौरासी मंदिर जो है वो चौरासी मंदिरों का समूह है। उसी तरह कांगड़ा के जो प्रमुख मंदिर हैं, ज्वालामुखी मंदिर हो गया, भूतनाथ मंदिर जो है वो मंडी डिस्ट्रिक्ट में है, पंचवक्त्र मंदिर जो है वो मंडी डिस्ट्रिक्ट में है, शिकारी देवी मंदिर जो है वो भी मंडी में है, सुंदरनगर में है, ये आपने याद रखना है। उसी तरह डिस्ट्रिक्ट शिमला के शिमला के सूर्य मंदिर जो है वो नीरथ में स्थित है, ये आपने याद रखना है। हिडिंबा देवी मंदिर जो है वो डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में है। उसी तरह <coughs> हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट के जो प्रसिद्ध मंदिर हैं, जैसे गसोता मंदिर जो है वो हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में है, गसोता मेला हमीरपुर में मनाया जाता है। मुरली मनोहर मंदिर जो है वो सुजानपुर टिहरा में है। ऊना ऊना डिस्ट्रिक्ट के कौन से प्रसिद्ध मंदिर हैं, बाबा बड़वाग सिंह मंदिर जो है वो ऊना में है। उसी तरह चिंतपूर्णी मंदिर जो है वो भी ऊना डिस्ट्रिक्ट में है। लाहौल स्पीति में कौन कौन से मंदिर है? मरिकुला देवी मंदिर जो है वो उदयपुर में है, ये आपने याद रखना है। तांबो मठ भी लाहौल स्पीति में है, ये आपने याद रखना है। डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में जांगी मठ जो है, जांगी मठ जो है वो डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में है। लिपा मठ जो है वो भी किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। इसमें बोला गया कि किस वर्ष में doctor Rajendra Prasad medical college Tanda जो था वो स्थापित हुआ था। तो doctor Rajendra Prasad medical college जो है वो आपको पता है उन्नीस सौ छियानवे सतानवे में स्थापित हुआ था। किस डिस्ट्रिक्ट में है? टांडा जो है वो डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में है, ये आपने याद रखना है। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। उन्नीस सौ छियानवे सतानवे में सतानवे में doctor Rajendra Prasad medical college Tanda जो था वो स्थापित हुआ था, डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में है। आईजीएमसी जो है इंदिरा गांधी मेडिकल कॉलेज जो है वो डिस्ट्रिक्ट शिमला में है, ये आपको पता होगा। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। कांगड़ा चित्रकला शैली का जो केंद्रीय विषय प्रेम कहानी थी वो क्या थी? तो कांगड़ा चित्र, चित्रकला शैली का जो केंद्रीय विषय था वो क्या था वो आपको पता है, श्री राधा और कृष्ण था। ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं। इसमें बोला गया कि हिमाचल प्रदेश के मंडी जिला में रिवालसर के साथ कौन सा संत जुड़ा हुआ है? तो आपको पता है हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले से रिवालसर से ऋषि लोमश जो है, लोमश ऋषि जो है वो जुड़ा हुआ है। ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। रिवालसर जो है वो आपको पता है डिस्ट्रिक्ट मंडी में है। रिवालसर झील जो है वो मंडी डिस्ट्रिक्ट में है। समुद्र तल से कितनी ऊंचाई है ये भी आपने याद रखना है, तेरह सौ साठ मीटर जो है इसकी समुद्र तल से ऊंचाई है रिवालसर झील की। ये झील तैरते टापुओं के लिए प्रसिद्ध है। बौद्ध धर्मों के लोगों में ये झील पद्माकन पद्माचन के नाम से प्रसिद्ध है, ये आपने याद रखना है। ऋषि लोमस ने यहाँ पर शिव आराधना की थी। बौद्ध भिक्षु जो है पद्म संभव, बौद्ध भिक्षु पद्म संभव भी इसी स्थान से जुड़े थे। वर्ष सोलह सौ पचासी में गोविंद सिंह यहाँ पर आए थे, इसलिए यह स्थान बौद्धों, हिंदुओं और सिखों के लिए पूजनीय है, ये आपने याद रखना है। तो लोमस ऋषि जो है वो रिवालसर, मंडी जिला के रिवालसर के साथ संत ये जुड़े हुए हैं। रिवालसर झील मंडी डिस्ट्रिक्ट में है, तैरते हुए टापुओं के लिए प्रसिद्ध है। बौद्ध धर्मों के लोगों में ये झील पद्माचन के नाम से प्रसिद्ध है। ऋषि लोमस ने यहाँ पर शिव आराधना की थी। अगले प्रश्न में चलते हैं। इसमें बोला गया कि हिमाचल प्रदेश के कौन से जिले में बिजली महादेव मंदिर जो है वो स्थित है। तो बिजली महादेव मंदिर आपको पता है, बिजली महादेव मंदिर जो है वो डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अब बात करते हैं बिजली महादेव मंदिर के बारे में, थोड़ा हम डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। आपको पता है बिजली महादेव मंदिर जो है <clears throat> बिजली महादेव मंदिर जो है, ये मंदिर भगवान शिव को समर्पित है, ये आपको पता है। इस मंदिर के ऊपर साठ फीट का एक दंड स्थापित किया, स्थापित है, जो बिजली को अपनी ओर आकर्षित करता है, जिसे दिव्य आशीर्वाद माना जाता है। और इस इस बिजली के गिरने से मंदिर के गर्भ में स्थित पाषाण शिवलिंग जो है वो टूट जाता है, ये आपने याद रखना है। तो बिजली महादेव मंदिर जो है भगवान शिव को समर्पित है, डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में है। इस मंदिर के ऊपर साठ फीट का एक दंड एक दंड स्थापित है, जो बिजली को अपनी ओर आकर्षित करता है, जिसे दिव्य आशीर्वाद माना जाता है। और इस बिजली के गिरने से मंदिर के गर्भ में स्थित पाषाण शिवलिंग जो है वो टूट जाता है। उसी तरह कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में और कौन से मंदिर है? हिडिंबा देवी मंदिर जो है वो मनाली में है। इस मंदिर को पाँच पंद्रह सौ तिरपन ईस्वी में राजा बहादुर सिंह ने बनवाया था। मई के महीने में यहाँ वार्षिक डुंगरी मेला जो है वो मनाया जाता है, ये आपने याद रखना है। रघुनाथ मंदिर जो है वो भी डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में है। सोलह सौ इक्यावन में राजा जगत सिंह ने बनवाया था। ये कुल्लू के मुख्य देवता रघुनाथ जी को समर्पित है। इसमें मंदिर में रघुनाथ जी को अयोध्या से लाई गई मूर्ति जो है वो स्थापित है। अगले प्रश्न में चलते हैं। हिमाचल प्रदेश के कौन से जिले से में गोची त्यौहार जो है वो मनाया जाता है? तो गोची त्यौहार आपको पता है डिस्ट्रिक्ट लाहौल स्पीति में मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। और गोची त्यौहार जो है आपको पता है, ये जो गोची त्यौहार है उत्सव है केलोंग में मनाया जाता है, लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में। किस डिस्ट्रिक्ट कब मनाया जाता है? ये फरवरी महीने में मनाया जाता है, ये भी आपने याद रखना है। उसी तरह लाहौल स्पीति के जो कुछ इंपॉर्टेंट मेले हैं, जैसे लदारचा मेला जो है वो काजा में मनाया जाता है, धार्मिक और सांस्कृतिक मेला है जो कि जुलाई महीने में मनाया जाता है। पोरी मेला जो है वो त्रिलोकनाथ में मनाया जाता है, लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में। ये मेला भगवान त्रिलोकीनाथ की पूजा के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। हालदा उत्सव जो है चंद्रभागा घाटी में मनाया जाता है, डिस्ट्रिक्ट लाहौल स्पीति में। दिसंबर जनवरी महीने में लगने वाला ये मेला लाहौल स्पीति के लोगों द्वारा दिवाली उत्सव की तरह मनाया जाता है, तो ये आपने याद रखना है। तो गोची त्यौहार जो है वो डिस्ट्रिक्ट लाहौल स्पीति में मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। फरवरी महीने में ये मनाया जाता है। अगले प्रश्न में चलते हैं। हिमाचल प्रदेश के कौन से जिले में झूरी लोक नृत्य होता है? तो झूरी लोक नृत्य जो है वो आपका पता है संबंधित है डिस्ट्रिक्ट सिरमौर से। ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। उसी तरह आपने याद रखना है झांझर नृत्य जो है, झांझर नृत्य जो है वो संबंधित है डिस्ट्रिक्ट चंबा से। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया है। तो झूरी लोक नृत्य जो है वो संबंधित है सिरमौर डिस्ट्रिक्ट से। ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं। किन्नर देश पुस्तक जो है वो किसने लिखी है? तो किन्नर देश पुस्तक के जो लेखक हैं वो राहुल सांकृत्यायन है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अब यहाँ से पुस्तकों से एक या एक या दो क्वेश्चन तो पूछे ही जाते हैं। जैसे शांता कुमार की जो प्रमुख पुस्तकें हैं वो कौन कौन सी हैं? हिमालय पर लाल छाया जो पुस्तक है वो शांता कुमार जी ने लिखी है, ये आपने याद रखना है। लाजो पुस्तक जो है वो भी <clears throat> शांता कुमार जी ने लिखी है।
धरती है बलिदान की पुस्तक जो है वो भी शांता कुमार जी ने लिखी है। पहाड़ बेगाने नहीं होंगे ये पुस्तक भी है शांता कुमार जी ने लिखी है। तो शांता कुमार की पुस्तक से क्वेश्चन तो पूछा ही जाता है हर बार, और, और, और भी इम्पोर्टेंट है, जैसे द वंडरलैंड हिमाचल प्रदेश पुस्तक जो है उसके लेखक जगमोहन बलोखरा है, ये आपने याद रखना है। उसी तरह बिलासपुर की कहानी पुस्तक के जो लेखक हैं वो अक्षर सिंह है। कंट्री लाइफ पुस्तक के लेखक नोरा रिचर्ड्स है, ये आपने याद रखना है। और हिमालयन पोलेंडरी पुस्तक जो है, हिमालयन पोलेंडरी पुस्तक जो है आई थिंक ये पिछली बार पूछी गई थी, डी एन मजूमदार ने लिखी है। उसी तरह हिस्ट्री ऑफ मंडी जो पुस्तक है वो विक्रम कायस्थ ने लिखी है। कांगड़ा पेंटिंग जो पुस्तक है वो एम एस रंधावा ने लिखी है। 2017 में पूछा गया था कि कांगड़ा पेंटिंग जो के जो पुस्तक के जो लेखक है वो कौन है, वो एम एस रंधावा है, ये भी आपने याद रखना है। उसी तरह Buddhist monastery in Himachal Pradesh, Buddhist monastery in Himachal Pradesh जो पुस्तक है वो ओ सी हांडा जी ने लिखी है। एस टी ऑफ हिमाचल प्रदेश काफ़ी इंपॉर्टेंट है, schedule tribes of Himachal Pradesh, S T of Himachal Pradesh जो पुस्तक है वो ठाकुर सेन नेगी ने लिखी है, टी एस नेगी ने लिखी है। हिमाचल प्रदेश परिचय जो पुस्तक है वो देवराज शर्मा ने लिखी है। हिमालय परिचय जो है वो भी राहुल सांकृत्यायन ने लिखी है, ये भी आपने याद रखना है। हिमालयन बॉर्डर लैंड जो पुस्तक है वो राम, राम राहुल ने लिखी है। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। किन्नर देश जो पुस्तक है वो राहुल सांकृत्यायन ने लिखी है। अगले प्रश्न में चलते हैं। हिमाचल प्रदेश का जो पुरातन हाइडल प्रोजेक्ट है, सबसे पुरानी हाइडल जल विद्युत परियोजना जो है वो कौन सी है, वो शैनन है। ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। डिस्ट्रिक्ट किस मंडी में है ये आपने याद रखना है। हिमाचल प्रदेश का सबसे पुराना प्रोजेक्ट है ये हाइडल प्रोजेक्ट है। एक बात आपने और याद रखनी है, जो शानन जो हाइडल प्रोजेक्ट है वो पंजाब सरकार के अंदर आता है, अंदर, अंडर आता है, ये आपने याद रखना है। शानन जो है हिमाचल प्रदेश का सबसे पुरातन हाइडल प्रोजेक्ट है, किस डिस्ट्रिक्ट में है, मंडी में है, लेकिन ये पंजाब गवर्नमेंट के अंडर आता है, ये आपने याद रखना है, पंजाब गवर्नमेंट के अंडर आता है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं। हिमाचल प्रदेश में आम का सबसे बड़ा उत्पादक जिला कौन सा है? तो आम का जो सबसे बड़ा उत्पादक जिला है वो कौन सा है, वो डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा है। ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर Indian Institute of Advance Studies I I A S जो है वो स्थित है? तो Indian Institute of Advance Study जो है वो समर हिल डिस्ट्रिक्ट शिमला में है। ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। चौधरी श्रवण कुमार हिमाचल प्रदेश कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर के प्रथम कुलपति कौन थे, वाइस चांसलर कौन थे? तो डॉक्टर एच आर कालिया जो थे वो हिमाचल प्रदेश कृषि विश्व विश्वविद्यालय पालमपुर के प्रथम वाइस चांसलर थे, प्रथम कुलपति थे। ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में कुनिहार घाटी जो है वो स्थित है? तो कुनिहार घाटी आपको पता है डिस्ट्रिक्ट सोलन में स्थित है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। उसी तरह चंद्रा घाटी जो है वो लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में है। बागा घाटी जो है वो भी लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में है, ये आपने याद रखना है। तो कुनिहार घाटी जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, डिस्ट्रिक्ट सोलन में ये स्थित है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में बादल ग्लेशियर जो है वो स्थित है? तो बादल ग्लेशियर जो है वो डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में, डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में स्थित है। तो बादल ग्लेशियर जो है वो किस डिस्ट्रिक्ट में स्थित है? डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। उसी तरह ग्लेशियर के बारे में बात करते हैं, ग्लेशियर को हिमनदी के नाम से भी जाना जाता है। ग्लेशियर नदियों को पानी देते हैं, वो नदियों के उद्गम का प्रमुख स्रोत होता है। बड़ा शिगड़ी जो है, बड़ा शिगड़ी जो है हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा ग्लेशियर है, ये आपने याद रखना है। बड़ा शिगड़ी जो है वो हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा ग्लेशियर है जो लाहौल स्पीति में स्थित है। इस ग्लेशियर की जो लंबाई है वो 25 किलोमीटर है और इस ग्लेशियर से चंद्रा नदी को पानी मिलता है। पार्वती ग्लेशियर जो है, पार्वती ग्लेशियर से पार्वती नदी को पानी मिलता है, कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। दुधौन ग्लेशियर जो है उससे भी पार्वती नदी को पानी मिलता है, ये ग्लेशियर कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में स्थित है, ये आपने याद रखना है। उसी तरह क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि लेडी ऑफ केलोंग क्या है। लेडी ऑफ केलोंग अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है लेडी ऑफ केलोंग क्या है, तो लेडी ऑफ केलोंग जो है वो एक ग्लेशियर का नाम है, ये आपने याद रखना है। तो लेडी ऑफ केलोंग जो है वो क्या है, एक ग्लेशियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, लॉर्ड मेयो किस वर्ष शिमला आए थे? तो लॉर्ड मेयो जो थे वो 1871 में शिमला आए थे। ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इस वीडियो का ये लास्ट क्वेश्चन है, हमीरपुर कस्बे की जो स्थापना थी वो किसने की थी? तो हमीरपुर कस्बे की जो स्थापना थी वो राजा हमीर चंद ने की थी। ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आज हमने एच पी जी के के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए जो मेनली आपको आगामी HPU B.Ed. Entrance 2023 के एग्ज़ाम में ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स अगर आप HPU B.Ed. Entrance 2023 की तैयारी कर रहे हो तो इसके लिए मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बनाई है जिसका जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां पर जाकर वीडियोस देख सकते हो। वहां पर आपको HPU B.Ed. Entrance के रिलेटेड 80 प्लस वीडियोज़ आपको देखने को मिलेंगी। वहाँ पर आपको सभी सेक्शंस की वीडियोस देखने को मिलेंगी। National commission and committees on education, teaching aptitude and attitude, H P G K, Hindi, English, math, सभी सेक्शंस की वीडियोस आपको वहाँ देखने को मिलेंगी। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो फ्रेंड्स आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो, इंस्टाग्राम आईडी का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर कर दें। तो थैंक यू फ्रेंड्स।